Welcome to Techno Smarter. इस ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे कैसे आप एक फॉर्म को हाइड कर सकते हैं, डिसअपियर कर सकते हैं जब वो फॉर्म सबमिट हो जाता है। आपको कोई भी फॉर्म हो, चाहे वो इंसर्शन फॉर्म हो, चाहे वो कॉन्टैक्ट फॉर्म हो, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक डेमो बना के रखा हुआ है। सबसे पहले मैं वो डेमो दिखा देता हूँ, फिर उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ। यहाँ पे सिंपल मैं Techno Smarter नेम एंटर किया and email ID, this is a testing method, ठीक है, this is a testing method यहाँ पे कर दिया और मैं इसको PHP के द्वारा आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो सेंड पे मैं क्लिक करता हूँ। सेंड पे क्लिक करने के बाद thank you Techno Smarter, your message has been send. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर्म हमारा हाइड हो चुका है, ठीक है। एंड व्यू सोर्स में भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे फॉर्म आपका नहीं होगा और देख सकते हैं आप, आपका फॉर्म नहीं है, यहाँ से जा चुका है। और आप देख सकते हैं हम form dot P H P पे हैं, ठीक है। मैं एक बार रीलोड करता हूँ तो फॉर्म वापस आ जाएगा। एंड दोबारा से मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे form dot P H P है। इस मेथड का यूज करके आप फॉर्म को हाइड कर सकते हैं ऑन सबमिट। तो यहाँ पे मैं नेम एंटर कर देता हूँ, ओके, एंड न्यू आईडी में ले लेता हूँ, this is another test mail. यहाँ पे आप देख सकते हैं हम form dot P H P पे कोई अदर पेज नहीं आएगा, ठीक है। तो सेंड, सेंड पे मैं क्लिक करता हूँ। सेंड, सेंड पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं थैंक यू, यहाँ पे आपको मैसेज मिल जाता है। जो भी आप मैसेज रखोगे यहाँ पे सेट कर सकते हो आप मैसेज, और यहाँ से फॉर्म हमारा चला गया। बिल्कुल यही फंक्शनैलिटी होनी चाहिए अगर आप कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाना चाहते हो। तो ये सिंपल इजी मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ, यदि आपको नहीं पता है तो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। तो चलिए इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। मैं अपने टेक्स्ट एडिटर में आ चुका हूँ। यहाँ पे PHP मैंने फोल्डर सेलेक्ट किया हुआ है। मैं न्यू फाइल ले लेता हूँ and save as form dot P H simple and H T M L यहाँ पे दे देते हैं कॉन्टैक्ट फॉर्म। तो आपका कोई भी फॉर्म होगा तो आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एक फॉर्म बनाना पड़ेगा, form and action same page and method. Method आप पोस्ट गेट कुछ भी ले सकते हैं, बट पोस्ट आपके लिए यूजफुल रहेगा सिक्योरिटी के लिए। एंड यहाँ पे लेबल ले लेते हैं, नेम, अदर फील्ड भी मैं बना देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने अदर फील्ड भी बना लिया, लेबल ले लिया, नेम और टाइप दे दिया टेक्स्ट बॉक्स। ये सिंपल सा HTML का code है। फिर ईमेल ले लिया और टाइप मैंने ईमेल ले लिया इसके ईमेल के लिए। यहाँ पे नेम प्रॉपर दिए, नेम, ईमेल एंड मैसेज दे दिया मैंने। ये प्रॉपर एक मैंने एक फॉर्म बना लिया है। HTML का सिंपल सा code है, कुछ भी नहीं किया मैंने। यहाँ पे सिर्फ क्लास दे दी, फॉर्म कंट्रोल, फॉर्म कंट्रोल आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं सी एस एस यूज करने वाला हूँ। ओके, इतना करने के बाद मैं फॉर्म विजिट करता हूँ। Form dot P H P पे मैं आ जाता हूँ तो इस तरीके से कुछ इंटरफेस आता है। तो हम थोड़ा सा इसको सी एस एस देके डिजाइन कर लेते हैं ताकि ये प्रॉपर विजिबल हो। तो उसके लिए मैं यहाँ पे स्टाइल ऐड कर देता हूँ।
तो मैंने कुछ सिंपल सी स्टाइल से ऐड कर दिए हैं यहाँ पे, देख सकते हैं। बॉडी ले ली, बॉडी का कलर ये दे दिया, फिर फॉर्म कंट्रोल के लिए प्रॉपर्टीज़ ये ले ली है मैंने। सिंपल सी स्टाइल से सिर्फ डिज़ाइन करने, बटन के लिए ले ली, टेक्स्ट एरिया के लिए ये ले लिया, एंड कंटेनर के लिए कंटेनर जिसमें हमारा पूरा फॉर्म रहेगा वो ये ले चुके हैं हम। लेबल के लिए जिसमें नेम, ईमेल है और सक्सेस मैसेज के लिए आप देख सकते हैं। नॉर्मल सी आप टाइप भी कर सकते हैं, कोई इतना इश्यू नहीं है, ठीक है। एंड मैं इसको कंटेनर में ले लेता हूँ, तो क्लास दे देते हैं यहाँ पे ड्यू क्लास मैंने बनाई हुई है, एंड लास्ट में form close and div close, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो प्रॉपर सी एस एस हमारा मैटर नहीं है, हमारा मैटर है कि किस तरीके से वो हाइड होगा फॉर्म। तो सी एस एस नॉर्मल से सी एस एस है, यहाँ से आप देख सकते हैं मार्जिन लेफ्ट लिया हुआ है, विथ दी हुई है मैंने फुल। तो ये सी एस एस मेरे इंपॉर्टेंट नहीं है पार्ट, तो C S S important part नहीं है, जस्ट डिज़ाइन के लिए हमने ले ली प्रॉपर। इसमें एक टाइटल भी दे देते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ले लिया मैंने contact form, और ये एक यूनिकोड होता है फ्लैग के लिए। यूनिकोड आप गूगल पे सर्च करोगे H T M L Unicode for flag, तो ये आपको मिल जाएगा। तो रन करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्लैग आ चुका है। आप इसको नॉर्मल सा टाइप भी कर सकते हैं contact form यूनिकोड, ओके, ठीक है, ये आ जाता है। अब हम PHP का code करते हैं किस तरीके से हमारा फॉर्म सबमिट होगा और ये हाइड हो जाएगा और मैसेज शो होगा हमारा वहाँ पे। तो चलिए करते हैं। तो उसके लिए मैं PHP यहाँ पे opening tag and then closing, उसके बाद इफ इस सेट का मतलब क्या है, किस चीज़ पे हमें फंक्शन रन करना है। हमें रन करना है फंक्शन इस बटन पे, जब ये बटन प्रेस हो तभी ये फंक्शनैलिटी चले। तो इसका नाम क्या है, सबमिट फॉर्म। तो नेम हम यहाँ पे देने वाले हैं। तो डॉलर पोस्ट क्या होल्ड करके लाएगा, पोस्ट वेरिएबल क्या करेगा, इसको होल्ड करके लाएगा। ठीक है, इसका मतलब है जब हमारा सेट हो रहा है, मतलब जब बटन प्रेस हो रहा है तब फंक्शनैलिटी चले, तो कुछ फंक्शनैलिटी होगी इसकी वो चलेगी। तो सबसे पहला फील्ड है हमारा नेम, उसी तरीके से डॉलर पोस्ट एंड नेम ले लिया, क्योंकि नेम हमने नेम दिया हुआ है तो यहाँ पे भी हमें नेम ही देना पड़ेगा। यहाँ पे तो आप वेरिएबल में कुछ भी चेंज कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट यहाँ पे सेम ही देना है जो आपने नेम में लिया है। ऐसे ही हम ईमेल ले लेते हैं, ऐसे ही हम ले लेते हैं मैसेज जो हमने मैसेज नेम दिया है। तो यहाँ पे हमने तीनों फील्ड ले चुके हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम एको करा देते हैं एक message, echo message thank you, okay thank you, और यहाँ पे डॉट दे देते हैं। डॉट यहाँ पे हम नेम भी लेके आने वाले हैं उसका, कि जिसने हमें कांटेक्ट किया है उसका नेम भी आ जाए या कुछ मैसेज आ जाए, तो उसका डॉलर नेम। अब वैल्यू कहाँ पे है, डॉलर नेम के पास है, तो डॉलर नेम को यहाँ पे लेके आ जाओ, सिंपल है। यहाँ पे दे देते हैं comma comma your message has been sent, इस तरीके से मैसेज दे दिया और यहाँ पे एको करा दिया। ठीक है, सिंपल है। फॉर्म सबमिट हो जाने के बाद ये आना चाहिए। अभी टेस्ट करते हैं इसको, रिलोड सेंड, थैंक यू, और ये नेम आया था your message has been send. But problem यहाँ हुई कि यहाँ पे ये contact form हमारा हाइड नहीं हुआ है। जो भी फॉर्म आप हाइड करना चाहते हो वो हाइड नहीं हुआ। तो हाइड कैसे होगा, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। उसका सिंपल टेक्निक है, उसका सिर्फ सिंपल टेक्निक है। आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पे डॉलर हाइड एक वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल बना दो और उसको सेट कर दो। मतलब फॉर्म सबमिट होने के बाद ही वो सेट होगा, या मैसेज सक्सेस होने के बाद ही वो सेट होगा। ठीक है, अब हाइड को मैंने सेट कर दिया। अब फॉर्म में आपको क्या करना है, देखिए PHP if is set, यहाँ पे हम एक कंडीशन लगा देंगे डॉलर हाइड, अगर कंडीशन लगा दी। और PHP के बीच अगर आपको HTML यूज करनी है तो किस तरीके से यूज कर सकते हैं, यहाँ पे क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद यहाँ पे फॉर्म में PHP ओपन कर दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे ये कर्ली ब्रेसेस ओपन हुआ था तो यहाँ पे क्लोज भी होगा, तो यहाँ पे मैंने क्लोज कर दिया। अब इस सेट अगर ये हाइड है तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, contact form हाइड होना चाहिए। ठीक है, और contact form कब विजिबल होना चाहिए, जब ये हाइड वाला सेट ना हो। तो यहाँ पे हमें नोट देना पड़ेगा, इसका मतलब ये है जो डॉलर हाइड वेरिएबल है ये सेट नहीं है तब contact form हमारा शो हो, और जब ये सेट हो जाए मतलब फॉर्म सबमिट हो जाए तो ये हाइड हो जाए। तो इतना सा ये करना था हमें। तो चलिए एक बार टेस्ट करते हैं इसको, रीलोड, फटाफट में कुछ टेस्ट है, और आप देख सकते हैं thank you Vishal, your message has been send. तो मैसेज हमारा जा चुका है। ठीक है, अब मैंने क्या किया, यहाँ पे सी एस एस क्लास सक्सेस लगा दी, जो कि मैंने ऊपर क्रिएट की हुई थी, जो कि मैंने ऊपर क्रिएट की हुई थी, ये देख सकते हैं आप सक्सेस। ठीक है, सिंपल सा ही है सक्सेस मैंने क्लास लगाई, थैंक यू, और यहाँ पे नेम ले लिया स्ट्रॉन्ग में। और अगर आपको इंसर्ट कराना है तो इंसर्ट क्वेरी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, your insert query, insert query की डेटाबेस में चला जाए, या आपको मेल पे ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे आप मेल लगा सकते हैं, मेल फंक्शन की फंक्शनैलिटी लगा सकते हैं, जिससे वो मेल पे चला जाएगा। ठीक है, बट हमारा यहाँ पे फोकस था कि किस तरीके से आप फॉर्म को हाइड कर सकते हो, आप कोई भी फॉर्म होगा आपका हाइड हो जाएगा। तो चलिए एक बार और फिर टेस्ट करते हैं। यहाँ पे रीलोड करने पर वो वापस आ जाता है, बिल्कुल आ जाएगा।
ओके, सेंड सेंड करने के बाद thank you Vishal, your message has been send. तो कुछ भी आप यहाँ पे नाम लोगे तो उसको वो शो होगा मैसेज। तो thank you Techno Smarter, your message has been send. हम किसी चीज़ को हाइड किस तरीके से कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे हाइड दे दिया वन, मतलब ये नहीं कि सिर्फ आपको वन ही देना है, यहाँ पे टू दे दो, थ्री दे दो, कितनी भी वैल्यू आप दे दो। इससे मतलब ये है कि इसके पास कुछ ना कुछ वैल्यू है, ये सेट है। और इस सेट फंक्शन हमेशा क्या चेक करता है कि वो नल ना हो, उसके पास कुछ हो। ठीक है, हमने कंडीशन लगा दी if not is set hide. इसका मतलब है जब किसी ने एक बार पेज ओपन किया उसको हाइड सेट नहीं मिलेगा, क्योंकि बटन सबमिट करने पर ही हाइड हमारा सेट हो। जब हमारा बटन प्रेस हो जाएगा तो हाइड हमारा सेट हो जाएगा, हाइड सेट हो जाएगा तो ये कंडीशन हमारी क्या हो जाएगी, फॉल्स। और कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो ये हमारा बीच का जो भी code है HTML का नहीं चलेगा, सिंपल। तो ये होता है हमारा PHP के द्वारा। अगर सिंपली आपको हाइड करना है कोई भी फॉर्म तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। बाकी सिंपल मेथड ये आता है, या बाकी आप स्टाइल शीट के द्वारा भी कर सकते हैं, वो अलग मेथड हो जाता है। या जेएस के द्वारा भी आप कर सकते हैं, वो अलग मेथड हो जाते हैं। तो उन पे भी हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में बात करेंगे। ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं, कंप्लीट प्रोसेस चेक कर सकते हैं किस तरीके से हमने यहाँ पे किया। सी एस एस स्टाइल शीट आपको मिल जाएगी, कंप्लीट code यहाँ पे जाकर आप चेक कर सकते हैं। और यदि आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you.